नमस्कार मैं रभी तिवारी आपके अपने ओनान इस्टिटु टार्गेट पुता लोग से यदि इरादे नेक हों और मजबूत हों तो किसी भी लक्ष को भेड़ा जा सकता है इस और हमेशा मजबूत इरादों के पक्ष में होता है मजबूत इरादों का फेवर करता है लेकिन इरादे तो हमें ही मजबूत करने पड़ेंगे तब ही हम लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं उत्तर प्रदेश में इस समय दो महतपूर परिक्षाएं आपका दरवाजा खटखटा रही है सबसे पहले उत्तर प्रदेश PCS प्रादमे के मम्मुक परिक्षा जो आपके प्रदेश की सबसे वड़ी परिक्षा है जिसका सपना हर परिक्षाथी देखता है और दूसरा सबसे नेक कार जिसके लिए इस्वर चुनता है अध्यापन करना तीचर से सम्मंदित जो आपकी वेकेंसी है सुपरटेट जिससे सम्मंदित बहुत सारे प्रिस्णे आप लोगों ने पिछले दो-ती दिनों में हम लोगों से किये आज की वीडियो के दूसरे पक्ष में मैं सुपरटेट पर बात करूँगा और मैं कोसिस करूँगा कि मेरे द्वारा की गई बात से आपके सभी प्रिस्णों करना के बल उत्तर मिल सके बलकि आपकी एक दिसा भी तै हो सके कि आपको आगे क्या करना है और संस्थान की उसमें क्या भूमका है सबसे पहले आईए PCS की परिक्षा पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं PCS की प्रारंबिक परिक्षा की जो डेट लोग से वायर ने घोशित की है वो आप सभी जानते 21 जून है और मुख परिक्षा की जो डेट घोशित की है वो आपकी 15 अक्टूबर है मतलब बहुत समय आपके पास नहीं बचा है घर बैटके तयारी करने के लिए ओनलाइन इस्टिटूट एक बहुत अच्छा साधन होता है जहां पर हम देश के मातपूर विसेविसेस सग्वों को इखटा करते हैं और वो आपके साथ नौलिज सेयर करते हैं उत्तर प्रदेश PCS का जो बैच हमारे संचालित हो रहा है उस बैच की बहुत सारी जिम्मेदानिया मुझको सौपी गई है कि कैसे हमें इस बैच को रन करना है कि सफलता की दर को बहुत अधिक किया जा सके और मैं आप लोगों को पूरा विश्वास दिलाना चाहता हूँ मैं आपकी कसवर्टियों पर पूरा खरात रूँगा आलोक सर के कुसर निर्देशन में हम लोग ये माइल स्टोन बैच चलाने चलना हैं जहां पर सफलता की दर बहुत जादा होगी किसी भी संस्थान में जब हम प्रिवेश लेते हैं तो कुछ महातपूर कसवर्टियां होती है जिन पर उस संस्थान को खरा उतरना होता है तब ही आप उस संस्थान में प्रिवेश लेते हैं जैसे सबसे महातपूर विशय की प्रिकृती के हिसाब से परिच्छा की परिकृति के हिसाब से विसे विसे सक्ड़ों का होड़ा तो मैं आपको बता दूँ कि आपकी मांग पर दो तरह के बैच उत्तर प्रदेश PCS के लिए हम लोगों ने डिजाइन की है एक तो प्रारम्भिक परिक्षा का ही बैच है और एक प्रारम्भिक मुख परिक्षा का भी बैच है दोलों ही बैचिज के लिए फैकल्टी बिलकुल अलग-अलग है जो प्रारंबिक परिक्षा का बैच है उसकी फैकल्टी बिल्कुल प्रारंबिक परिक्षा के हिसाब से है जिसकी अविदी हम लोगों ने तीन से साड़े तीन महीने रखी है और जो मुख परिक्षा का बैच है उसकी फैकल्टी बिल्कुल प्रारंबिक परिक्षा से अलग है और उसमें ऐसे विशयविशय सग्ग है जो लगभग 15 वर से अध्यापन कार कर रहे हैं और जिनके अध्यापन में जिनके निर्देशन में बहुत सारे लोग संग लोग से बाई की परिक्षामिना की बल पास हुए हैं बलकि वर बहुत अच्छी अच्छी जगाँ पहुँचे हैं और कार कर रहे हैं और देश की सेवा कर रहे हैं बदले हुए पाठ करम और बदले हुए प्रकृति में ऐसे विशयविशय सग्गों का चुनाव करना संस्थान की पृतिवध्धिता थी और संस्थान ने अपनी पृतिवध्धिता को निवाते हुए ऐसे विशयविशय सग्गों को लिया है जिन के लिए आप मुखरजी नगर जाते हैं टार्गिट बित आलोग ऑनलाइन इस्टिटूट पूरी तरह पृतिवध्ध है प्रारंविक को मुख परिक्षा की तैयारी के लिए आप लगातार इसी किरम में ऐसे विशयविशय सग्गों से पृति दिन मिल रहे है बहुत सारे विशयविशय सग्गों से आप मिल चुके है और कल परसों में और भी विशयविशय सग्ग आपसे रूबर होंगे डूरेशन, प्रारंबिक परिक्षा का जो हमने डूरेशन रखा है जैसे आपकी परिक्षा जो है, वो 21 जून को है तो 22 और 23 माई को हम लोग प्रारंबिक परिक्षा के बैच को ना केबल पूर कर लेंगे बलकि आप लोगों को गुडवत्ता पूर्ट टेस्स सिरीज भी देंगे मुख परिक्षा की तयारी भी साथी साथ आपकी प्रारंब रहेगी उत्तर लेखन से लेके पृति एक चीज जो मुख परिक्षा के लिए आवस्सक होती है कैसे कुष्चन ड्राफ्ट किया जाता है अलग-अलग पक्षों को कैसे समझाय जाता है हमारे मेंस के विषय विषय सग सब साथ बैठकर पूरी कारियोजन तयार कर चुके है और कल अर्थात 24 तारिक से दोनों ही बैठेज में हमारी पढ़ाई प्रारंब हो रही है आप मेंसे बहुत सारे लोगों ने एडमिसन लिया है मैं उनको संस्थान की तरफ से सादू बात प्रेसित करता हूँ और एक सबसे महत्पूर पक्ष जो होता है कि जो विषय सगोंदारा नोट्स आपको प्रदान की जा रहा है उन नोट्स की प्रिकृति आपकी कैसी है तो प्रारंबिक परिक्षा के लिए जो नोट्स है आपके वो बिल्कुल अलग है और मुख परिच्छा के लिए जो notes है वो बिल्कुल क्या है अलग है ना प्रारंबिक परिच्छा के notes में प्रारंबिक परिच्छा की प्रिकृति के हिसाब से वो तथ्यात्मक जादा है और अब्धारणात्मक कम है ऐसे Notes है जिससे आप बिलकुल प्रिश्णों के नजदीक पहुंच सके और बहुत सारे प्रिश्णों का समावेशन आपके Notes में मिल सके और मुख परिच्छा के Notes आपके अब्धारणात्मक है और तुलात्मक से कल से इस बैच को डिलिवर्ट करने चल रहे हैं बहुत सारे लोग यह जारना चाहरा है कि हम प्रिविस प्रिकरिया को कैसे पूरा कर सकते हैं तो मैं एक मिनिट के लिए आपको यह भी बता दू कि आप आप यदि हमारे PCS प्री के बैच से जोड़ना चाहते हैं तो आप इस ज़िजना है और आप हमारे संस्थान से जोड़ जाएंगे आप हमारे बैच से जोड़ जाएंगे आप इस प्रिकरिया से जोड़ जाएंगे बहुत ज़्यादा इंतिजार करने की और सोचने की जरूरत नहीं है मैं स्वयम ही प्रावम में को मुख पर इच्छा दौनों ही faculties का हिस्सा हूं और पूरी देखरेक आपके बैच में मिरी रहेगी कि कैसे चीजों को अच्छे से संचालित करना है और कैसे हम आपको सरुस्रेश्ट दे सकते हैं लगातार संस्थान में बहुत सारे बैच इस समय संचालित भी हो रहे हैं और वो लोग अपना PCS BEST से जोड़ सकते हैं पूरी जिम्मेदारी के साथ वादा करता हूं कि सरुस्रेश्ट शिक्षर घर बैठे आपको दूँगा आप किसी भी कोने से हमें देख रहे हो अगर आपके मन में थोड़ा भी जज़वा है या आपने एक परसेंट भी अपना देखा है कि आप अफसर बन सकते हैं आप अपने इरादों को मजबूत करिए टार्गे विरता आलोग ऑनलाइन इस्टिटूट और हमारी पूरी टीम एक कदम भी पीछे नहीं हटेगी अगर आपके अंदर जज़वा होगा हम घर बैठे आपको इतना गुडबत्ता पूर्ण मेटेरियल दे देंगे इतनी वीडियो क्लासिज दे देंगे डेली पास से 6 घंटे कि नोर्स और क्लासिज की माध्यम से आप PCS जैसी पृतिष्टित परिक्षा को घर बैठे भी पास कर सकते हैं बसरते आपके अंदर वो जरूरत है और ना मुखर जी नगर जाने की जरूरत है अब दूसी सबसे महत पूर्वात जो सुपर्टेट से संब्दित है सुपर्टेट के लिए आपका लगातार दबाव हमारे उपर बना हुआ है तो मैं आपको बता दूँ तीन तारिक से बैच में पढ़ाई सुरू हो से 95% कुश्चन्स ना केवल हम लोगों ने अपने नोट से बलकि पूरे करेंट अफेर्स के तीन कुश्चन्स तीन रटलों से फशाये थे संस्थान फिर पूरी तरह तयार है सुपर्टेट के लिए एक सांदार काम करने के लिए ना देखे आप तरह तरह की चीजों में भि पिछले साल हुई थी और आप मैंसे लगभग लगभग लोग सफल हुए थे वही सर्फ से तयारी इस साल भी होगी सुपर्टेट है जूनियर 4000 है 26,000 वेकेंसी आज आ रहे आपकी आज 26,000 वेकेंसी के लिए घोशना हुई है ऐसी बहुत सारी वेकेंसी जो टीचर्स के मैं यह वादा करता हूँ अगले दो दिन में सुपर्टेट के लिए आपको कहीं भी भिर्मित होने की जरूरत रही है पूरी कार योजना मैंने तयार कर ली है अगले दो दिन में सुपर्टेट से सम्मंद सभी जानकारियों के साथ मैं आपके समक्ष मौजूद रहूँगा आप विसे कितने लोग सुपर्टेट के लिए इंट्रेस्टेड है और आपका हमारे साथ जुलकर जो अन्भाव रहा है और बैचिज में किर्प्या उन्भाव को नीचे साजा करें ताकि बाकी जो लोग भिर्मित होते हैं और गलती से इधर उदर परिशान होते हैं वो घर ब चिस्से जुड़े हैं जो हमारे बैच संचालित हो रहा है चाहे वो खंड सिक्षातकारी का बैच्छो चाहे उपीएसाई का बैच्छो आप भी अपने फीड़बेक सेयर करें ताकि जो लोग थोड़ा बहुत इधर उधर लिखते हैं उनको जबाब मिल सके और आप संस्थ स्थान के लग-लग यह उजना है सबसे पहले प्राइमरी सुपर्टेट का पाठ करम बिल्कुल बैसा ही है और हम जल्द ही आपके लिए इसके लिए एक बैच लेकर आ रहे हैं परसों नर्सों में हम इसकी पूरी रूप रेखा आपके सामने प्रिस्तुत करेंगे कोर्ट द्वारा सिक्षा मित्रों की जगह खाली हुई बैकेंसी पर समायोजन की बात हो सब पर हमारी नेजर है लेकिन हम अलग-अलग समय पर अलग-अलग वीडियो बना के आपको भिर्मित नहीं करना चाहते बलकि पूरे करतब से और पूरी जिम्यदारी से हम सटीक इसके लिए बिलकुत तेजी से आपके सामने आ रहा है और जिस तरीके से आपका इसनियों विश्वास सारे जो है कमेंट्स में दिखा है किसी का भी वीडियो गया हो चाहिए वो बीयो का वीडियो गया हो चाहिए वो यूपी-पी-पी-स का आपने हमेसा पूछा ऐसा ज्यादा करता हूँ इस बार सुपर्टेट में पिछली वाल से ज्यादा अच्छा करते हुए हम रिकार्ट तोडएंगे और हम नहीं आप रिकार्ट तोडएंगे क्योंकि आपके रिकार्ट से ही हम रिकार्ट तोडएंगे तो यूपी-पी-स के सभी सदस्यों से जो प्रा स्थान से जोड़कर अपनी प्रिक्रिया को आगे बढ़ाएं आपको कहीं भी भिर्मित होने की ज़रूरत नहीं है UPPCS में मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूं कि ये वैच अभी तक का online institute का सबसे सांदार बैच होने चला है मैं आपसे वादा करता हूं अभी नहीं तो कभी नहीं बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार